तो गाइस यार लास्ट टाइम आप लोगों ने देखा था कि मैंने और सिंचन ने और बैनी भैया ने मिलके एक रोबोट बनवाया था और लिटरली गाइस वो रोबोट अभी भी बन रहा है। हाँ गाइस वो एक रोबोट नहीं है, वो एक ट्रांसफॉर्मर है। और तो और गाइस वो एक बहुत बड़ा ट्रक था जिसको हम लोग खरीद के लाए थे और बैनी भैया ने अपने गैराज में मॉडिफिकेशन करके उसको एक ट्रांसफॉर्मर बना दिया। चलो गाइस अभी ना फ़िलहाल अंदर जाते हैं और देखते हैं कि हमारा ट्रांसफॉर्मर कितना बना। और गाइस आप लोग देखो, यहाँ पे लगातार दो दिन से काम चल रहा है, लेकिन हमारा ट्रांसफॉर्मर अभी तक बना नहीं है। बैनी भैया, हमारे ट्रांसफॉर्मर कब तक बन जाएगा यार?
फ्रैंकलिन भैया, बैनी भैया ने बताया बस थोड़ा काम और और उसके बाद हमारा ट्रांसफार्मर रेडी। और ट्रांसफार्मर जल्दी बन जाए यार।
हाँ फ्रैंकलिन, सिंचन सही बोल रहा है, बस इसका फिनिशिंग टच चल रहा है, उसके बाद तुम्हारा ट्रांसफार्मर डन। और हाँ तुम पैसे तैयार रखना, मैंने तुम्हें पहले ही बताया था, पूरे एक करोड़ और ये ट्रांसफार्मर बनाने के लगते हैं।
फ्रैंकलिन भैया पैसे हैं क्या आपके पास? गाइस एक करोड़, यार ये तो बहुत ज़्यादा लग रहे हैं मेरे को यार।
हाँ सिंचन मेरे पास है, लेकिन उससे पहले ना, पहले ट्रांसफॉर्मर मैं ट्राई करूँगा कि ये चलता है या नहीं चलता है। क्यों बैनी भैया, मैंने सही बोला ना?
हाँ हाँ बिल्कुल सही, बस एक मिनट, थोड़ा टाइम और और उसके बाद तुम्हारा ट्रांसफार्मर रेडी हो जाएगा। उसके बाद मैं तुम्हें दिखाऊँगा कि तुम्हारा ट्रांसफार्मर किस तरह और कितना बढ़िया है यार।
गाइस यार तब भी एक करोड़ तो बहुत ज़्यादा हो गए। फ्रैंकलिन भैया आपको क्या लगता है हमें एक करोड़ देने चाहिए क्या?
अरे चुप, रियल रोबोट सौ दो सौ करोड़ के आते हैं, लगता है तुम भूल गए।
हाँ गाइस लिटरली आप लोगों को पता ही होगा, एक रियल रोबोट ना काफ़ी ज़्यादा महँगा आता है और हम लोग एक ट्रक को ट्रांसफार्मर बना रहे हैं जो हमें बहुत ज़्यादा सस्ता है। तो चलो गाइस अभी फ़िलहाल ना मैं बाहर घूम लेता हूँ और जब हमारा ट्रांसफार्मर बन जाएगा उसको मैं दिखाऊंगा कि वो किस तरह चलता है और किस तरह हमारी बात मानता है। लिटरली गाइस बनने दो और उसके बाद मैं आप लोग को दिखाऊंगा। लेकिन हाँ आप लोग जब तक एक काम करो, वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना और हाँ कमेंट में लिख देना ट्रांसफार्मर, जिससे गाइस हमारा ट्रांसफार्मर जल्द से जल्द तैयार हो जाए यार।
फ्रैंकलिन भैया तैयार हो जाए नहीं, तैयार हो चुका है, चलो बन गया यार।
हाँ फ्रैंकलिन, वो ट्रांसफार्मर बन गया है।
क्या बात है गाइस, आप लोगों ने वीडियो को लाइक किया और इतने में हमारा ट्रांसफार्मर बन भी गया। चलो जाके देखते हैं कि हमारा ट्रांसफार्मर बनने के बाद कैसे काम करता है।
अरे उसको हम यहाँ पे चेक नहीं कर सकते क्योंकि ये बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है, क्योंकि वो एक ट्रांसफार्मर है, वो कभी भी कुछ भी कर सकता है, वो कभी भी ट्रक बन सकता है, कभी भी एक ट्रांसफार्मर।
नहीं भैया वो तो कमांड से चलेगा ना, तो जो हम कमांड देंगे वो वैसे ही तो करेगा ना।
अरे शिनचैन तुम सही बोल रहे हो, लेकिन वो हमारी कमांड सही से मान रहा है या नहीं मान रहा, ये भी तो चेक करना पड़ेगा ना।
हाँ गाइस बैनी भैया सही बोल रहे हैं। और ये देखो हमारा ट्रांसफार्मर कंप्लीट हुआ। चॉप सिंचैन चले हम लोग कहीं इसको लेकर जहाँ पे हम इसको टेस्ट कर सकें कि ये सही से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है यार।
फ्रैंक भैया मेरे ख्याल से तो चलना चाहिए, क्योंकि गाइस हमने अपने सारे पैसे खर्च कर चुके हैं। हाँ फ्रैंक भैया हमारा इतना ज़्यादा पैसा लग चुका है, चलो चलो।
फ्रैंकलिन एक काम करो, वहाँ पे मेरा एक ट्रक रखा है, उसको फटाक से लेके आओ और उसके ऊपर तुम्हारा ट्रांसफार्मर रख के हम लोग लेके जाएंगे कहीं ऐसी जगह जहाँ पे लोग बहुत कम हो और हम इसको आराम से टेस्ट कर सके यार।
फ्रैंकलिन भैया देखना ये अगर अच्छे से काम करेगा फिर तो समझो हमारे सारे काम बहुत आसान हो जाएंगे यार।
हाँ हाँ सिंचैन बिल्कुल सही बोल रहा है। तो चलो गाइस अभी ना फटाफट से इस ट्रक को लेके ना बैनी भैया के गैराज के अंदर लेके जाता हूँ और उसके बाद हमारे ट्रांसफार्मर को इसके ऊपर रखता हूँ। यार एक मिनट,
अरे एक मिनट आराम से, मेरे गैराज को तोड़ मत देना फ्रैंकलिन।
फ्रैंकलिन भैया सही बोला, वैसे भी बैनी भैया के पास एक ही गैराज है, अगर इसमें भी तोड़ फोड़ हो गई तो समझो भैया का गैराज बंद हो जाएगा यार।
और शिनचैन जो कुछ भी तुम तोड़ोगे उसके पैसे भी तुम्हें देने पड़ेंगे।
हाँ यार एक मिनट। तो गाइस अभी ना सबसे पहले इस ट्रांसफार्मर को इस ट्रक के ऊपर रखते हैं और फटाक से यहाँ से निकलते हैं। सिंचैन और चॉप तुम दोनों मेरी मदद करो यार, वैसे भी ये बहुत ज़्यादा भारी भी है यार।
फ्रैंकलिन भैया भारी है तो क्या हो गया, देखो तो कितना बड़ा ट्रक बनता है ये और कितना बड़ा ट्रांसफार्मर, क्योंकि गाइस ये है हमारा ट्रांसफार्मर रोबोट कार, जो कि कभी कार भी बन सकता है और रोबोट भी, और हाँ ये हमारी सारी बात भी मानेगा यार।
एक मिनट, अभी ये हुआ नहीं है कि ये हमारी सारी बात माने। पहले एक काम कर, हमें यहाँ से निकलना होगा और उसके बाद इसको टेस्ट करना होगा। बैनी भैया आप भी फटाफट ट्रांसफार्मर के साथ बैठ जाओ, कहीं वो गिर गया तो खराब हो जाएगा यार।
हाँ एक मिनट, चलो अब मैं बैठ चुका हूँ, अब यहाँ से निकलो। वैसे भी मैंने अपने पूरे लाइफ में पहली बार ट्रांसफार्मर बनाया है।
क्या बोल रहे हो बैनी भैया, आपने ये पूरे लाइफ में पहली बार बनाया है और आपने ये पहली बार में इतना परफेक्ट बनाया है।
हाँ मैंने बहुत सालों से रिसर्च की थी, लेकिन आज तक मैं बना नहीं पाया। लेकिन तुम पहले बंदे हो जो मेरे पास आए और मुझे बोला कि तुम्हें एक ट्रांसफार्मर बनवाना है और मैंने सोचा क्यों ना सबसे पहले एक्सपेरिमेंट तुम्हारे द्वारा किया जाए यार।
बैनी भैया, जब आपने ये पहली बार बनाया है तो परफेक्ट थोड़ी होगा, कोई ना कोई तो दिक्कत पक्का होगी। गाइस लो, मुझे तो लगा बैनी भैया को एक्सपीरियंस होगा, पर इनको तो कार मॉडिफाई का एक्सपीरियंस है। लेकिन यहाँ तो आप कह रहे हो आपने ये पहली बार बनाया है। यार मैं भी वही सुन के शौक में आ गया। फ्रैंकल भैया आपका क्या कहना है इस बात पे यार?
अरे ये सब छोड़ो, मैंने पहली बार में इतना परफेक्ट बनाया है, पूरे लॉस सैंटोस में ऐसा कोई नहीं होगा जो मेरी तरह काम करता होगा यार। तभी तो मैंने बोला कि सबसे पहले इसको टेस्ट करते हैं कि ये कैसे काम करता है।
ऑल राइट गाइस, अभी सारी बातें सुन के ना मेरा दिमाग घूम गया। लिटरली बैनी भैया ने ये पहली बार बनाया और पहली बार में इतना परफेक्ट शिनचैन, लिटरली मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि बैनी भैया ने पहली बार में ट्रांसफार्मर बना दिया। और लिटरली गाइस हम लोग इसको आए हैं टेस्ट करने के लिए कि ये काम करता भी है या नहीं करता। लो हम लोग पहुंच चुके हैं एक ऐसी जगह में जहां पे कोई नहीं है और यहाँ पे हम लोग एक्सपेरिमेंट आराम से कर सकते हैं। बैनी भैया इस ट्रांसफार्मर को नीचे उतारो और आप भी नीचे आ जाओ यार।
शिनचैन एक काम कर, ट्रांसफार्मर को तू चला। सही बोले चप। फ्रैंक भैया ट्रांसफार्मर को मैं चलाऊं, मैं उसको सारे टास्क दूंगा।
एक मिनट, ये सारे टास्क ओनली फ्रैंकलिन के मांगेगा, क्योंकि मैंने इसके अंदर फ्रैंकलिन का नाम फीड किया है। ये मेरा तुम्हारा चॉप का किसी का भी बात नहीं मानेगा।
ऑल राइट गाइस, आप लोगों ने सुना, बस ये मेरी बात मानेगा, बाकी ये किसी की बात नहीं मानेगा यार।
ये तो बहुत बड़ा धोखा है फ्रैंकलिन भैया, ये हमारी बात क्यों नहीं मानेगा? ऐसे हम इससे घर का काम नहीं करवा पाएंगे यार।
अच्छा मैं बाद में इसमें चॉप का और सिंचन का नाम डाल दूंगा, उसके बाद ये आप तीनों की बात मानेगा।
ठीक है आप बाद में डाल देना। फिलहाल गाइस इसको ना मैं टेस्ट करता हूँ। ए ट्रांसफार्मर ऑन हो जाओ।
यस सर बोलिए, मैं रेडी हूँ आपके सर्विस के लिए।
गाइस लिटरली ये तो ऑन हो गया, तो इसी बात में वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दीजिए। ट्रांसफार्मर तुम थोड़ा सीधा चलो।
यस सर मैं सीधा जा रहा हूँ। सर ने मुझे बोला है कि मुझे सीधा जाना है। हाँ सीधा जा रहा हूँ, सीधा जा रहा हूँ, सीधा जा रहा हूँ।
हाँ ट्रांसफार्मर अब रुक जाना आगे जाके और उसके बाद तू पानी में चले जाना।
ठीक है, सर ने बोला है पानी में जाना है, तो चलो मुझे पानी में जाना है यार।
मेरी बात मानोगे क्या है?
नहीं नहीं, वॉइस डिटेक्ट नहीं हो रही है। मैं पानी में जा रहा हूँ और मैं पानी में पहुँचने वाला हूँ। और लो मैं पानी में पहुँच गया सर, अब क्या करना है?
हाँ अब एक काम करो, पानी में तेज से भागो।
सर ने बोला है पानी में बहुत तेजी से भागना है, भागो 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 और तेज भागो।
रुको, अब वापस आ जाओ मेरे पास।
ठीक है, सर ने बोला है वापस सर के पास जाना है यार।
एक बर्गर बना के ला दो। ओए ट्रांसफार्मर, मेरे लिए बर्गर बना सकते हो क्या?
मैं सर के पास पहुंच गया।
ट्रांसफार्मर, अब एक काम करो, थोड़ा फाइट करके दिखाओ यार।
ये लो, और ये पंच, और ये पंच, और ये पंच, और ये राइट एंड लेफ्ट। अब मैं किसी को मार सकता हूँ, सर ने बोला है।
अब ट्रांसफार्मर एक काम करो, तुम फटाक से ट्रक बन जाओ।
ये लो, सर ने बोला है ट्रक बनने के लिए और मैं बन गया। सर अब क्या करना है?
अब एक काम करो, वापस से ट्रांसफार्मर बन जाओ।
सर ने बोला है वापस से ट्रांसफार्मर बन गया।
यार सही में ये तो मेरी हर बात मान रहा है। अब वापस से ट्रक बन जाओ।
ओके सर, मैं ट्रक बन गया।
लिटरली गाइस ये तो मेरी सारी बातें मान रहा है। अब यहाँ पे आके रुक जाओ।
यस सर, मैं रुक गया।
सिंचैन तूने देखा, ये मेरी सारी बात मान रहा है यार।
लेकिन मेरी एक भी बात नहीं मानी। ओए ट्रांसफार्मर, कितना बेकार है तू यार, कम से कम सुन रहा है तो मेरी तो बात मान। एक काम कर, तीन बर्गर बना के ला यार।
गाइस लिटरली बस ये मेरी बात मान रहा है और किसी और की बात तो मान भी नहीं रहा। बैनी भैया आपने लिटरली ये ट्रांसफार्मर बहुत बढ़िया बनाया है। अब एक काम करता हूँ, मैं इसके अंदर बैठता हूँ और ट्रांसफार्मर तुम मुझे घुमाना।
यस सर, मैं आपको घुमाऊंगा, आप आके अंदर बैठ जाइए।
यार लिटरली गाइस मैं तो चला इसके सीट में बैठने और देखता हूँ कि ये मेरी बात मानता है कि नहीं मानता।
सर आप बताइए आपको कहाँ जाना है?
नहीं नहीं, कहीं जाना नहीं है, तुम मुझे एक काम करो, यहीं पे घुमाओ और उसके बाद वापस मुझे यहीं पे लाकर उतार देना, ठीक है ना?
ठीक है सर, आपने बोला है कि आपको यहीं आसपास में घुमाना है, तो मैं आपको सबसे पहले पानी में घुमाता हूँ।
फ्रैंकलिन भैया ये बात बहुत गलत है, कम से कम मुझे भी तो बैठाते अपने साथ। हाँ आप जब से अकेले इसके साथ खेल रहे हो, हमें भी ले चलो यार अपने साथ।
सर ने बोला है इनको घुमाना है और ये सर और तेज घुमाना है आपको या और स्पीड, आप बताइए मैं वही करूँगा।
एक काम करो, एक बार बहुत बढ़िया से स्किड मारो।
ओके सर, ये लीजिए, आपने जो बोला वो हो गया। चलिए एक बार और आपके लिए ये बढ़िया सा एक बार स्लाइड सा आपके लिए और कुछ कर सकता हूँ सर मैं?
नहीं नहीं, तुमने बहुत बढ़िया काम किया। अब एक काम करो, तुम वापस पीछे चलो।
ओके सर, आपने बोला पीछे जाना है तो मैं पीछे जा रहा हूँ, और पीछे और पीछे और पीछे।
लिटरली गाइस ये मेरी सारी बातें मानता है।
हाँ सर, मैं आपकी सारी बात मानूंगा क्योंकि आप मेरे बॉस हो और आप जो बोलोगे वो मैं करूंगा। अब एक
काम करो, ब्रेक मारो।
ओके सर, ब्रेक एक्टिवेट।
एक मिनट एक मिनट, अब कहीं मत जाना और मुझे नीचे उतरने दो।
ठीक है सर, आप नीचे उतर सकते हैं, डोर ओपन।
गाइस लिटरली ये ट्रक ना काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। सिंचैन ये तो मेरी सारी बात मानता है। और सिंचैन देख ये कितना बड़ा ट्रक है। अभी मैं इसको बोलूँगा कि वापस ट्रांसफॉर्मर बन जाओ तो वापस ये ट्रांसफॉर्मर बन जाएगा यार।
फ्रैंकलिन भैया आप मुझे चिढ़ा रहे हो ना? गाइस ये मेरी बात नहीं मानता है, सिर्फ़ फ्रैंकलिन भैया की बात मानता है, इसलिए फ्रैंकलिन भैया जब से इसके साथ खेल रहे हैं यार।
सिंचैन रुक जा, ट्रांसफॉर्मर तुम वापस ट्रांसफॉर्मर बन जाओ।
ओके सर, मैं बन गया।
ऑल राइट गाइस, आप लोग देख सकते हो।
ट्रांसफॉर्मर मेरी बात मानो। अरे तुम्हें हिंदी आती तो है, सुनो इधर। अरे बर्गर लेके आओ, कुछ खाने पीने का बनाओ यार।
No voice activate, I am मैं तुम्हें मार दूंगा, तुम मेरे मालिक नहीं हो और तुम मुझे कुछ भी नहीं बोल सकते।
अरे फ्रैंकलिन भैया ये क्या है यार? गाइस ये क्या है? ये तो मेरे से लड़ाई कर रहा है। अरे वही तो फ्रैंकलिन भैया ये क्या चीज बना दिया बैनी भैया ने।
ओए मुझे क्यों मारा, मैंने तो कुछ किया ही नहीं था यार।
अरे अरे मुझे भी पीटा। अरे ये
ट्रांसफॉर्मर रुक जाओ, तुम क्या कर रहे हो?
ओके सर, तो आपने बोला रुक जाओ, अब मैं कुछ नहीं करूंगा, लेकिन ये मेरे से फाइट कर रहा है, मेरे को फाइट करना पड़ेगा।
गाइस ये क्या कर रहा है? ये तो फाइट कर रहा है।
अब तुम गए बच्चे, तुमने मुझसे फाइट किया है, तुम भी गए और डॉगी तुम भी गए और ये तीसरा इंसान तुम भी गए, अब मुझसे कोई नहीं।
अरे भाई पागल है क्या? अरे वही तो गाइस ये क्या हो रहा है ट्रांसफॉर्मर को? चॉप को भी पीट रहा है, मुझे भी पीट रहा है, और बैनी भैया जिसने तुझे बनाया है तू उसी को पीट रहा है यार।
अब तुम तीनों गए, ये ले बच्चे कहाँ गया, तुम तो बहुत छोटे हो, अभी ये ले। अरे यार ये डॉगी तू ले।
अरे यार हर बात में मुझे मारना जरूरी है क्या? फ्रैंकलिन भैया इसको समझा लो वरना इसके पुर्जे पुर्जे अलग कर दूंगा यार।
अबे यार चॉप मुझे नहीं पता क्या कर रहा है, मैंने इसको कुछ भी नहीं बोला। ट्रांसफॉर्मर हिलना भी मत। गाइस लिटरली मुझे लगता है ये खराब है। और ये ले गाइस अब जाके ये शांत हुआ है। अभी सिंचैन को, चॉप को और बैनी भैया को इसने बहुत बुरी तरह मारा। सिंचैन मुझे लगता है ना इसके अंदर अभी भी थोड़ी खराबी है और बैनी भैया इसके अंदर और भी काम करना बाकी है।
हाँ सही बोल रहे हो, इसके अंदर अभी थोड़ी मोड़ी प्रॉब्लम है। इसने आज फ्रैंकलिन को छोड़ के मुझे, सिंचैन को और चॉप को बहुत ज़्यादा मारा। और हाँ वैसे भी ये एक ट्रांसफॉर्मर है तो इसकी मारी हुई चोट बहुत खतरनाक लगती है यार।
फ्रैंकलिन भैया लेकिन इसने जितना भी मारा है इतना तेज लगा नहीं। क्या बात है बैनी भैया, हाथ पैर में गद्दे लगाए थे क्या?
अरे नहीं, वो फाइट के मूड में नहीं था, वरना वो मारता तो बहुत खतरनाक मारता। सिंचैन ये तो हमें फ्रैंकलिन ने बचाया क्योंकि वो फ्रैंकलिन की बात मानता है।
गाइस यार हम लोगों ने ट्रांसफार्मर बनाया लेकिन इसके अंदर अभी भी थोड़ी मोड़ी दिक्कतें हैं, लगता है वो हमें जल्द से जल्द ठीक करना पड़ेगा यार।
फ्रैंकलिन भैया एक काम करते हैं, मैं तो सोच रहा हूँ क्यों ना इसके अंदर लॉन्चर लगा दें, जैसे टैंक होता है ना टैंक, वो टैंक वाला लॉन्चर लग गया तो सोचो इस हमारे प्यारे से ट्रांसफार्मर को कोई नहीं हरा पाएगा यार।
शिनचैन तू बोल तो सही रहा है, लेकिन मैंने भैया ऐसा हो सकता है गन्स एंड आर्मर्स का यूज कर सके?
हाँ फ्रैंकलिन, ऐसा हो सकता है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है, क्योंकि सोचो इसके पास अभी गन्स एंड आर्मर्स नहीं है, तब ये इतना ज़्यादा खतरनाक है। जब वो आ जाएंगे तो ये एक पावरफुल एंड डेंजरस मशीन बन जाएगी। उसके बाद इसको काबू में लाना हर किसी की बात नहीं है। सोच लो तुम्हें ये करवाना है, मैं कर दूंगा, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा खर्चा होगा।
अरे कोई बात नहीं, आप इतना मत सोचो गाइस, अगर ट्रांसफार्मर हमारी रक्षा नहीं कर पाएगा तो क्या फायदा। फ्रैंकलिन भैया ट्रांसफार्मर ऐसा बनाओ जो लोग भी देखें तो बोले हाँ ये तो फ्रैंकलिन का ट्रांसफार्मर है यार।
ठीक है शिनचैन, तू सही बोल रहा है, लेकिन हाँ इस ट्रांसफार्मर ने ना इतना ज़्यादा मारा, क्या ही बताऊं। गाइस लिटरली इस ट्रांसफार्मर ने शिनचैन को बहुत बुरी तरह मारा है।
अरे सर हमारे ट्रांसफार्मर को क्या हुआ?
अरे तुम्हारा ट्रांसफार्मर बीच में पागल हो गया था, वो हम लोगों को ही पीट रहा था यार।
और तो और रुक जाओ रुक जाओ एक मिनट, इसके अंदर बहुत ज़्यादा खराबी है। फ्रैंकलिन तुमने बोला इसके अंदर आर्मर्स भी डालने हैं, तो तुम एक काम करो, गन्स एंड एक बड़ा सा टैंक लेके आओ जो बहुत ज़्यादा पावरफुल हो। उसकी सारी शक्तियाँ हम इसके अंदर डाल के सारे एनिमल्स को इसके अंदर फिट करके हम इसको बहुत खतरनाक बना देंगे।
फ्रैंकलिन भैया उसके लिए तो हमें एक ही जगह पता है गाइस, टैंक तो एक ही जगह मिलती है पूरे लॉस सैंटोस में, और वो है आर्मी बेस कैंप।
और वो तुम्हें कभी भी अपना टैंक नहीं देंगे, तुम्हें ये बात पता है ना शिनचैन?
अरे वो तो हमें पता है, देंगे नहीं तो क्या हुआ, चुरा तो सकते ही हैं यार। सही बोला फ्रैंकलिन भैया, चलो हम लोग उस टैंक को चुरा के लाते हैं यार।
जैसे भी जो करना है करो, जब तक हम इसमें काम करते हैं। वैसे भी इसमें बहुत ज़्यादा काम है और इसको बनाने में हमें टोटल तीन दिन और लगने वाले हैं।
ठीक है मैं समझ गया। गाइस अभी मुझे आर्मर्स एंड टैंक लेके आना है जिससे हम अपने ट्रांसफार्मर को बिल्कुल बढ़िया ट्रांसफार्मर बना सकें। वैसे भी ये थोड़ा ख़राब हो गया था बीच में, लेकिन हाँ गाइस मैं इसको जो भी बोल रहा था ये सारे काम कर रहा था। शिनचैन ट्रांसफार्मर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया था, बस उसने शिनचैन को और चॉप को और बैनी भैया को मारा। मुझे देख के काफ़ी ज़्यादा हंसी आ रहा था शिनचैन।
फ्रैंकलिन भैया ये हंसने वाली बात नहीं है यार, वो हमारा ट्रांसफार्मर हमें ही मारेगा। वही तो, हमारी रोटी खाए और हमें ही ठोके। गाइस ये गलत बात है। फ्रैंकलिन भैया अगर वो ट्रांसफार्मर मेरी बात मानता ना तो मैं उसको पक्का बोलता, फिर वो आपको पीटता, तब आप पे मैं हंसता यार। ये बहुत गलत बात है फ्रैंकल भैया, आप हम पे मत हंसो, ठीक है ना?
ठीक है ठीक है। तो गाइस चलो अभी फ़िलहाल यहाँ से निकलते हैं। और हाँ अभी आप लोगों को पता ही है हम लोग जा रहे हैं आर्मी बेस कैंप, और गाइस वहाँ से लेके आना है एक टैंक। और आप लोग को पता ही है कि वहाँ से एक टैंक लाना बहुत ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि आर्मी वाला अपना टैंक किसी को देते नहीं और कोई वहाँ से चुरा के लाए तो कोई बच नहीं सकता। तो चलो अभी हम लोग जाते हैं और फटाक से वहाँ से टैंक लाते हैं। गाइस अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं कहाँ जा रहा हूँ। हाँ मैं जा रहा हूँ आर्मी बेस कैंप के बैक साइड में, जहाँ पे एक भी गार्ड नहीं होता। सिंचैन हम वहाँ से एंट्री करेंगे जहाँ पे एक भी आर्मी का ऑफिसर नहीं होता। तो चलो गाइस मैं पहुँच गया हूँ। सिंचैन और चोप कुछ भी हो जाए हम लोग को हार नहीं मानना और टैंक लेके अपने साथ जाना है, ठीक है ना?
फ्रैंकल भैया आप टेंशन मत करो, मैं आपके साथ हूँ। और मैं भी। फ्रैंकल भैया वो देखो टैंक जा रहा है, एक टैंक दिख गया यार।
अबे चुपचाप रहे, आर्मी बेस कैंप है तो यहाँ तो टैंक होगा ही, लेकिन गाइस वेट, वो टैंक खड़ा नहीं है, वो चल रहा है। एक मिनट पहले उसको रुकने दो, उसके बाद हम उसको चुराएंगे, वरना चलते हुए टैंक के आगे जाएंगे तो हमें ब्लास्ट कर देगा। और गाइस अभी किसी को हमारे ऊपर शक नहीं हुआ है। सिंचैन चुपचाप रहे, वहां देख आर्मी ऑफिसर है, किसी को हमारे ऊपर शक हो गया फिर तो हम लोग गए यार।
फ्रैंकल भैया मैं कुछ भी नहीं बोल रहा है, शांति से ऐसे काम करो जैसे हम लोग यहाँ पे काम करने आए हो। और यार वो उतरा उतरा, वो टैंक से उतर गया यार।
अबे चौप चुपचाप रहना यार, वरना तो हमें पिटवाएगा। गाइस ये देखो तीनों ऑफिसर आपस में बात कर रहे हैं। सिंचैन यही मौका है, हमें वो टैंक लेके यहाँ से निकलना होगा। आजा सिंचैन, हम तो कबाड़ी वाले हैं ना।
बाड़ी वाले, पर हम तो टैंक चुराने आए हैं ना।
अबे पागल है क्या, हम यहाँ पे जितना भी कबाड़ है सारा इकट्ठा करके लेने आए हैं। सिंचैन मेरी बात समझ भाई, हम कबाड़ी वाले बन जाते हैं ना, वरना उनको शक हो जाएगा हमारे ऊपर।
अरे हाँ हाँ यार, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। फ्रैंकल भैया क्या करना है, चले क्या यहाँ से?
अबे सिंचैन और चॉप एक काम करो, जब तुम्हें मौका मिले ऊपर जाके बैठ जाना, और उसके बाद जब मुझे मौका मिलेगा मैं टैंक के अंदर जाके बैठ जाऊंगा, और उसके बाद ये टैंक लेके हम लोग यहाँ से निकल जाएंगे यार।
अरे सब गए, सब गए फ्रैंकल भैया, सब लोग यहाँ से गए। चलो चलो हम लोग भी चलते हैं यहाँ से।
अब सिंचैन और चॉप अब जो होने वाला है सोच लो, वो बहुत ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि अब पूरे आर्मी बेस कैंप को पता चल जाएगा कि हम लोगों ने ये टैंक चुराया है और हमारी खैर नहीं। सिंचैन और चॉप जो भी हो जाए तुम दोनों टैंक से नीचे उतरना मत, ठीक है ना?
फ्रैंकल भैया मैं तो कभी नहीं उतरने वाला। गाइस चलो अब देखो सामने से इतनी सारी गाड़ियां, टैंक, सबकी आवाज आ रही है यार।
अबे सिंचैन चॉप वो देखो सामने से कौन आ रहा है।
गाइस लिटरली अब तो हम लोग गए, लेकिन गाइस जो भी हो जाए हम लोग अपनी गाड़ी नहीं रोकने वाले। और हाँ ये लोग मुझे पता है हरदम पकड़ेंगे, लेकिन वेट।
अरे आराम से यार, अगर ऐसे चलाओगे तो ये लोग पकड़ेंगे, छोड़ो, ये तो बिना कुछ करे ही पकड़ लेंगे हमको।
हाँ सिंचैन सॉरी सॉरी, अभी मुझे यहाँ से निकलना होगा गाइस, क्योंकि इन लोगों ने मुझे घेर लिया, उसके बाद मुझे कोई भी बचा नहीं सकता। और देखो पूरे अबे
टैंक, अरे दो दो टैंक, भागो भागो फ्रैंकल भैया, अगर इनने हमें मारा तो हम ब्लास्ट हो जाएंगे यार।
अरे यार गाइस इसने मार दिया, लेकिन रुको मैं इसको छोड़ूंगा नहीं। ये लो, ये टैंक भी ब्लास्ट हो गया। और सामने क्यों आ रहे हो वैसे?
ए, तेरे को छोड़ेंगे नहीं। अरे बाप रे, इसने हमारी गाड़ी कुचल दी रे।
गाइस ये तो एक एक करके आए जा रहे हैं, लेकिन हाँ कोई टैंक आएगा जब मुझे खतरा है, लेकिन इन कार से मुझे कोई भी खतरा नहीं है। चलो गाइस अभी मुझे फटाक से आर्मी बेस कैंप से बाहर निकलना होगा। और हाँ मेरे आगे जो भी आएगा वो बचेगा नहीं। ऑल राइट गाइस मैं बाहर निकल चुका हूँ। और यार ये फ्लाईओवर के ऊपर इतने सारे कार्स, नहीं नहीं मैं काम करता हूँ, मैं साइड से निकलता हूँ, फ्लाईओवर के ऊपर जाऊँगा तो मुझे लोग घेर लेंगे और फिर मैं फंस जाऊँगा यार।
फ्रैंकल भैया एक काम करो, हम लोग जंगल के साइड से भी तो जा सकते हैं, यहाँ पे नदी नदी है और हमें पकड़ने वाले बहुत कम लोग रहेंगे। चलो चलो हम लोग नदी के रास्ते चलते हैं यार।
सही बोल रहा है सिंचैन, एक काम करता हूँ मैं नदी नदी के सहारे यहाँ से निकलता हूँ जो मुझे कोई पकड़ ना पाए। लिटरली सिंचैन ये टैंक ना काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। और गाइज आप लोग देख सकते हो ये टैंक इतना ज़्यादा पावरफुल है, इसके आगे कोई भी आ जाए ये कभी नहीं रुक सकता यार।
फ्रैंकल भैया रुक सकता है, अगर इसके आगे ट्रेन आ गया तब तो रुक ही जाएगा ना।
हाँ शायद ट्रेन के आगे ये रुक जाए, लेकिन हाँ जब इसके आगे ट्रेन आएगा तो ये ट्रेन को ब्लास्ट कर देगा, उसके बाद ट्रेन खुद साइड हट जाएगा यार।
फ्रैंकल भैया और अगर इसने ब्लास्ट नहीं किया तो ट्रेन उसको उड़ा के फेंक देगा। है।
हाँ जो भी हो गाइज अभी ना फिलहाल हम लोग ये टैंक लेके रोड पे आ चुके हैं। और हाँ हमारे पीछे कोई भी आर्मी ऑफिसर नहीं है, तो चलो इसको लेके ना फटाक से बैनी भैया के पास चलते हैं। ऑल राइट गाइज अभी फ़िलहाल मैं लॉस सैंटोस आ चुका हूँ। और हाँ मैं पहुँचने वाला हूँ बैनी भैया के गैराज में। और लिटरली ये टैंक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है यार।
फ्रैंकल भैया अगर एक बार इसके आगे वाले डंडे से मारते हैं ना कोई भी चीज में तो वो आराम से टूट जाता है। एग्जाम्पल हाँ इस ट्रक को मारो, देखो पलट जाएगा ये।
एक मिनट, और ये लो गाइस मैंने बस टच किया था और ये ट्रक इतना ज़्यादा दूर गया। और हाँ ये ब्लास्ट भी हो गया। जो भी हो मैं तो पहुंच चुका हूँ बैनी गैराज में। तो चलो अभी इसको लेके ना अंदर जाते हैं और उसके बाद बैनी भैया को बोलते हैं कि ये लो बैनी भैया, इसको फटाफट रिपेयर करो और हमारा ट्रांसफार्मर बना दो।
अरे क्या बात है, तुम लोग ये लेके आ गए और हाँ तुम्हारा ट्रांसफार्मर में अभी बहुत सारा काम है।
ट्रांसफार्मर तुम जल्द से जल्द ठीक हो जाओगे। हाँ गाइस ट्रांसफार्मर वापस से ख़राब हो गया है, कोई बात नहीं, अभी हम लोग वेट करते हैं और दो तीन दिन में तो ये बन ही जाएगा यार।
सर आपके ट्रांसफार्मर में बहुत सारी चीज़ें हैं। इसका स्पीकर खराब हो गया, इसका लेफ़्ट हैंड में चोट लगी है और बहुत सारी चीज़ें हो गई सर।
ऑल राइट गाइस, अभी हमारे ट्रांसफार्मर को बनने में दो या तीन दिन लग जाएंगे। तो चलो आपको ये वीडियो बढ़िया लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना। अब देखते हैं कि हमारा ट्रांसफार्मर बनता है या नहीं।